बड़वानी लाइव, सटीक खबर, ताज़ा खबर।
जिला मुख्यालय पर 8 सितंबर फसलों के समर्थन मूल्य को लेकर होने वाले धरना प्रदर्शन को लेकर किसानों की हुई बैठक। रविवार किसान रवि तोमर ने जानकारी देते हुए बताया कि मंडवाड़ा के शिवालय मंदिर में भारतीय किसान संघ अंजड़ तहसील के किसानों की बैठक संपन्न हुई, जिसमें 8 सितंबर को फसलों के समर्थन मूल्य को लेकर जिला मुख्यालय पर होने वाले धरना प्रदर्शन को लेकर किसानों से विस्तृत चर्चा कर जानकारी दी गई। पदाधिकारियों ने आंदोलन की रूपरेखा बनाई। बैठक में 25 गांवों से किसानों को लाने के लिए छह लोगों को जिम्मेदारी सौंपी गई। तीन सितंबर को होने वाली जिला कार्यकारिणी के गठन में किसानों को आने की अपील भी की गई। इस दौरान ग्राम इकाइयां बनाने के लिए प्रभारी नियुक्त किए गए। इस आयोजित बैठक में संघ के जिला मंत्री मोहन यादव, तहसील अध्यक्ष रवि धनगर, तहसील मंत्री कमल तोमर सहित भागीरथ पटेल, राजेंद्र दरबार व अन्य किसान मौजूद रहे। लोड शेडिंग के नाम पर बिजली कटौती से किसान और ग्रामीण क्षेत्रों के रहवासी हुए परेशान। अंजड़ नगर सहित राजपुर में घेरा सकता है जल संकट। अंजड़ क्षेत्र में बीते कुछ दिनों सहित रविवार भी किसान और ग्रामीण क्षेत्रों के रहवासी बिजली नहीं मिलने से परेशान होते दिखाई दे रहे हैं। आज भी बार बार बिजली बंद होने से खेतों में सिंचाई का इसका लहलाती फसलों पर प्रभाव देखा जा रहा है। इस बार बारिश नहीं होने के चलते अंजड़ क्षेत्र के किसान नर्मदा पाइपलाइन, कुओं और ट्यूबवेल से सिंचाई करने पर आश्रित हो चुके हैं। फिलहाल लोड शेडिंग के नाम पर बिजली कटौती को लेकर सबसे ज्यादा परेशान ग्रामीण क्षेत्रों के लोग हैं, जहां बिजली कटौती व बार बार बंद चालू होने से लोगों में आक्रोश बढ़ता जा रहा है। बिजली समस्या का असर खेती किसानी पर विशेषकर देखा जा रहा है। ग्रामीणों की शिकायत है कि बिजली बंद होने से समय पर फसलों को पानी नहीं मिल रहा है, इससे सिंचाई कार्य प्रभावित होगा। वहीं विद्युत वितरण कंपनी अंजड़ के अधिकारी बताते हैं कि लोड शेडिंग के कारण बिजली सप्लाई बाधित हो रही है। क्षेत्र में बिजली की समस्या का खामियाजा ग्रामीण क्षेत्रों में रहवासियों के साथ साथ किसानों को भी भुगतना पड़ रहा है। इसके अलावा यदि कटौती इसी प्रकार से चलती रही तो अंजड़ नगर व राजपुर, जहां पर पेयजल आपूर्ति का मुख्य साधन नर्मदा नदी से होता है, वहां पर भी पेयजल संकट इन दोनों नगरों में घरा सकता है।